नमस्कार दोस्तों, हरियाणा की राजनीति की बात हो तो आप भूपेंद्र सिंह हुड्डा को अवॉइड नहीं कर सकते। भूपेंद्र सिंह हुड्डा पिछले लगभग 20 साल से हरियाणा की राजनीति को डोमिनेट कर रहे हैं। दो बार चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं। इस समय कांग्रेस के सबसे बड़े नेता हैं हरियाणा में, और हरियाणा में भले ही bjp की सरकार है लेकिन नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ही हैं। और अभी हाल ही में हरियाणा में जो नगर निकाय के चुनाव हुए हैं उनके नतीजों के बाद एक बार फिर ये साबित हो गया है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा को हरियाणा की राजनीति में किनारे लगा पाना आ, आसान नहीं बल्कि नामुमकिन है। और ऐसा इसलिए हुआ है कि पिछले कुछ समय से हरियाणा की राजनीति में कांग्रेस ज़रूरत से ज़्यादा तवज्जो दे रही थी kumari Selja को, जिन्हें प्रदेश अध्यक्ष बनाया था। और kumari Selja को राहुल गांधी तो पसंद करते हैं, प्रियंका गांधी तो पसंद करती हैं, लेकिन वहाँ पर अगर राजनीति की बात आती है हरियाणा में तो फिर सोनिया गांधी की चलती है और सोनिया गांधी की पहली पसंद भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं। रॉबर्ट वाड्रा के रिलेशंस हों या फिर डीएलएफ के साथ जितनी भी डीलिंग्स हुई हैं वहाँ पर कांग्रेस के समय में, सब में भूपेंद्र सिंह हुड्डा का महत्वपूर्ण रोल रहा है। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा में सोनिया गांधी का सबसे पसंदीदा चेहरा रहे हैं। यही वजह थी कि जब पिछले विधानसभा चुनाव हो रहे थे हरियाणा में तो उस समय अशोक तंवर प्रदेश अध्यक्ष थे, दलित थे अशोक तंवर, और उनके खिलाफ सारी कांग्रेस थी वहाँ की। भूपेंद्र सिंह हुड्डा चाहते थे कि उन्हें वहाँ से हटा दिया जाए और सबकी ये इच्छा थी कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा के हाथ में कमान सौंप दी जाए, लेकिन राहुल गांधी अशोक तंवर को पसंद करते थे और उन्होंने भूपेंद्र सिंह हुड्डा की नहीं चलने दी थी। लेकिन अंत में जब चुनाव नज़दीक आने लगे तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपनी चलाने में सफल रहे थे और प्रदेश अध्यक्ष के रूप में सोनिया गांधी ने kumari Selja की नियुक्ति कर दी थी, जो कि अंबाला से सांसद भी रही हैं और दलित चेहरा है एक और कांग्रेस का हरियाणा में। और बैलेंस करने के लिए उन्होंने चुनाव का प्रभारी बना दिया था सोनिया गांधी ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा को, और इस तरीके से वहाँ पॉलिटिकल बैलेंस करने की कोशिश की। लेकिन ये सब जानते हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा और kumari Selja की कभी नहीं बनी, दोनों के संबंध हमेशा खट्टे ही रहे और भूपेंद्र सिंह हुड्डा ये समझते रहे कि मेरे बिना यहाँ कांग्रेस कुछ नहीं है, और हकीकत भी यही है। इसके बाद अभी हाल ही में जो नगर निकाय के चुनाव हुए हैं उनमें जिस तरीके से कांग्रेस ने प्रदर्शन किया है उसे देखते हुए ये साबित हो गया है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा वहाँ का सबसे बड़ा चेहरा है और उन्हें आप अवॉइड नहीं कर सकते। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अभी हाल ही में इन चुनाव के नतीजों के बाद बैठक बुलाई और जहां पर कांग्रेस की हार हुई है वहां की समीक्षा की और उसमें जितने भी निगम मेयर पद के प्रत्याशी थे या पार्षद पद के प्रत्याशी थे उन सभी ने आरोप लगाया कि कांग्रेस हाईकमान की तरफ से उन्हें सहयोग नहीं मिला। और दूसरी ओर भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने इस मीटिंग में, समीक्षा मीटिंग में ये भी मांग उठाई कि kumari Selja प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्हें सभी जगह जाना चाहिए था प्रचार करने के लिए और वो प्रचार करने के लिए नहीं गई और ना ही पार्टी ने, संगठन ने कोई ऐसी रणनीति बनाई जिससे कि प्रत्याशियों का सहयोग किया जा सके। ये सब आरोप लग रहे हैं। और इसके अलावा पंचकुला, अंबाला, रेवाड़ी यहाँ पर जो है कांग्रेस की हार हुई है और हुड्डा ने इशारों ही इशारों में इन निकायों में हुई हार की समीक्षा करने का सुझाव भी दे दिया। उन्होंने ये कहा कि इन क्षेत्रों में हमारी हार क्यों हुई, इसकी समीक्षा जरूर की जानी चाहिए। आप जानते होंगे कि सोनीपत में कांग्रेस प्रत्याशी ने जीत हासिल की है और सोनीपत भूपेंद्र सिंह हुड्डा का गढ़ रहा है और इसलिए भूपेंद्र सिंह हुड्डा गर्व से ये कह सकते हैं कि सोनीपत में उन्होंने अपनी चलाई थी और सोनीपत उनका गढ़ है। आपको बताऊं कि बड़ौदा विधानसभा सीट का जो पिछले दिनों उपचुनाव हुआ था उसको लेकर भी kumari Selja पर निशाना बना चुके हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा और उस चुनाव को जिस तरीके से पार्टी ने जीता था bjp को हराकर, उससे यही साबित हो गया कि हरियाणा में भूपेंद्र सिंह हुड्डा से बड़ा रणनीतिकार कोई नहीं है। भले ही मनोहर लाल खट्टर वहाँ के चीफ मिनिस्टर हों, लेकिन जो दिग्गज राजनीति की बात आती है तो उसके बाद भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नाम सबसे ऊपर आ जाता है। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बीच जो Selja और भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बीच जो खींचतान चल रही है वो अब निकाय चुनाव के नतीजों के बाद और भी विजिबल हो गई है। और सोनी उन्होंने जो है समीक्षा की बात तो कही ही है, जहाँ जहाँ हार हुई है। इसके अलावा भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने ये कहा है कि सोनीपत में हम चौदह हज़ार मतों के अंतर से जीते हैं। अंबाला व पंचकुला पर कांग्रेस की हार से जुड़े हुए सवाल पर हुड्डा ने कहा कि उन्हें न तो किसी पदाधिकारी और न ही कांग्रेस उम्मीदवारों ने प्रचार के लिए बुलाया था। उन्हें शायद लग रहा था कि ऐसे ही काम चल जाएगा। उनका कहना था कि जब मुझे प्रचार के लिए बुलाया ही नहीं गया तो मैं वहाँ पर क्या करता जाकर।
अलबत्ता अंबाला में उनके पुराने मित्र विनोद शर्मा, जो कि केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं और आपको पता ही होगा कि जेसिका हत्याकांड में उनके बेटे जेल काट रहे हैं विनोद शर्मा के, और उनकी विनोद शर्मा की पत्नी शक्ति रानी शर्मा यहाँ से चुनाव जीती हैं और वो अपने दम पर चुनाव जीती हैं। इसमें kumari Selja का कुछ भी योगदान नहीं माना जा सकता, क्योंकि विनोद शर्मा अपने आप में सक्षम आदमी है। इसके अलावा हुड्डा ने यह भी कहा है समीक्षा बैठक में कि सांपला में खुद मेरा समर्थक, धारूहेड़ा में राव दान सिंह का समर्थक और उकलाना में जयप्रकाश जेपी व दीपेंद्र हुड्डा का समर्थक अध्यक्ष का चुनाव जीता है। तो उन्होंने ये भी दावा किया कि गठबंधन सरकार शहरी निकाय चुनाव के नतीजों के बाद जनता का पूरी तरह से विश्वास खो बैठी है। यानी कि उन्होंने हरियाणा की जो सरकार है खट्टर और jjp की, bjp और jjp की जो संयुक्त सरकार है, उस पर भी उन्होंने निशाना साधा और उन्होंने कहा कि अब इन्हें सत्ता में बने रहने का कोई राइट नहीं है। इसके अलावा जहाँ तक मैनेजमेंट की बात है, मैनेजमेंट का रोल कितना बड़ा होता है छोटे चुनावों में, नगर पालिका या नगर निकाय के चुनाव में, इसका जीता जागता उदाहरण सोनीपत सीट है। आपको पता ही होगा कि सोनीपत नगर निगम सीट से कांग्रेस के युवा निखिल मदान ने भाजपा के पुराने दिग्गज ललित बत्रा को पटकनी दी है और भाजपा के जो ललित बत्रा हैं वो पंद्रह साल से यहाँ पर राजनीति में सक्रिय हैं, लेकिन निखिल मदान ने शानदार अपना मैनेजमेंट किया। मैनेजमेंट में पोस्ट ग्रेजुएट हैं निखिल मदान और उन्होंने शानदार तरीके से अपना चुनाव मैनेज कर यहाँ सफलता हासिल की और इन्हें भूपेंद्र सिंह हुड्डा का ही प्रत्याशी माना जा रहा है। इसके अलावा भाजपा के जो प्रत्याशी थे ललित बत्रा, उनके समर्थन में भाजपा के मंत्री, सांसद सबने प्रचार किया, लेकिन ललित बत्रा उसके बावजूद भी नहीं जीत सकते। यही वजह है कि ये सब चीज़ें रिफ्लेक्ट करती हैं कि bjp के मुकाबले हरियाणा में आज भी अगर कोई चेहरा खड़ा हुआ है तो वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जब तक राजनीति में है, सक्रिय हैं कांग्रेस में, तब तक वहाँ कांग्रेस भी उनके कहे से बाहर नहीं जा सकती। देखिए, पिछले दिनों जब राज्यसभा के चुनाव हुए थे, उन्होंने अपने बेटे दीपेंद्र सिंह हुड्डा को राज्यसभा में भेज दिया। किसी की हिम्मत नहीं हुई कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा का विरोध कर सकें। सब जानते हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा किस तरीके से मैनेज करना जानते हैं। अगर उन्हें अपने बेटे को राज्यसभा में भेजना है तो वो किसी दूसरे दल के समर्थन से भी भेज सकते थे। यही वजह रही कि किसी ने दीपेंद्र हुड्डा को का अपोज नहीं किया। हालांकि राहुल गांधी भी दीपेंद्र हुड्डा को पसंद करते हैं, उनकी युवा टीम के मेंबर हैं वो, लेकिन उसके बावजूद भी किसी ने उनका विरोध नहीं किया था। और लोकसभा चुनाव हारने के बाद आपको पता ही है कि लोकसभा चुनाव भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी हारे थे और दीपेंद्र भी हारे थे, लेकिन दीपेंद्र हुड्डा का कैरियर अब सेट कर देना चाहते हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा, इसलिए उन्होंने उन्हें राज्यसभा में भिजवा दिया है। कुल मिलाकर मेरे कहने का तात्पर्य यही है कि अगर हरियाणा में कांग्रेस को जिंदा रहना है तो उन्हें चलना होगा भूपेंद्र सिंह हुड्डा के हिसाब से। ये साबित कर दिया हरियाणा के पिछले विधानसभा चुनावों में भी, जबकि बिल्कुल अंतिम मौके पर कमान सौंपी गई थी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को और उन्होंने शानदार सफलता हासिल की थी और bjp को सरकार बनाने के लिए dushyant chautala का सहयोग लेना पड़ा था। इतनी सीटें भूपेंद्र सिंह हुड्डा जीतने में सफल रहे थे। इसके अलावा बड़ौदा का जो उपचुनाव हुआ, वहाँ पर अपने एक समर्थक प्रत्याशी, निर्दलीय प्रत्याशी को बैठाकर उन्होंने bjp को हार दिलवाई। इसके अलावा अभी नगर निकाय चुनावों में शानदार सफलता उनके समर्थक व उनके गुट से जुड़े लोगों ने पाई है और इससे ये साबित हो गया है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा में न सिर्फ कांग्रेस का बल्कि राजनीति का सबसे बड़ा चेहरा है और उन्हें अभी तो फ़िलहाल अवॉइड करना मुश्किल है। हरियाणा की राजनीति पर हम पहले भी बात करते रहे हैं, आप देखते रहिए harsh ki baat LIVE। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।